Hello everyone, cook with Bhavana में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने modak की रेसिपी लेके आई हूँ और जो कि स्पेशली जोधपुर में बनाए जाते हैं गणेश चतुर्थी के अवसर पर। और इन modak के लड्डुओं को मैदे से यानी मैदे की बूंदी से बनाया जाता है, यानी ये सफ़ेद modak के लड्डू होते हैं। रेसिपी शुरू करते हैं और रेसिपी शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। बूंदी के modak बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, उसमें हम एक कटोरी या आप कप से मापेंगे तो एक कप मैदा ले लिया है हमने। यहाँ एक कटोरी दूध ले लिया है हमने, एक कप दूध ले लिया है। तो इसे हम थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे। इसमें एक विस्कर की सहायता से हम मिक्स कर लेंगे। फिर थोड़ा दूध डालेंगे हम इसमें, एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लम्स हो सकते हैं, गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए हमारे बैटर में। पूरा दूध हम डाल देंगे इसमें और मिक्स कर देंगे इसे अच्छे से। बैटर में बिल्कुल लम्स नहीं रहने चाहिए हमारे। हमने दूध और मैदा को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इस बैटर को हम पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटेंगे। हमने बैटर को अच्छे से फेंट लिया है पाँच मिनट तक और अभी हम इसे इसी में इसी तरह से आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे अच्छे से, ताकि ये भीग जाए। कवर कर देते हैं हम इसे। जब तक हमारा बैटर तैयार होता है हम चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए यहाँ एक बर्तन ले लिया है हमने और एक कटोरी चीनी यानी एक कप चीनी हम ले लेंगे। जितना हमने मैदा लिया था, जितना दूध लिया था, उतनी ही चीनी लेनी है। ये डाल देते हैं इसमें और आधी कटोरी हम इसमें पानी डाल देंगे। डाल देते हैं अभी इसमें और गैस ऑन कर देंगे। अब चीनी घुलने तक हम इसे चलाते रहेंगे और एक तार की चाशनी हमें बनानी है इसकी।
हमारी चाशनी में उबाल आ चुका है। बस अब हमें इतना ही पकाना है कि एक तार की चाशनी बन जाए ये। तो अभी हमारी चाशनी बन चुकी है। आप इस तरह से ले करके और हाथ में थोड़ी सी चाशनी को देख सकते हैं कि छोटा सा एक तार सा बनता है, मतलब हमारी चाशनी तैयार है। हमें इतनी ही चाशनी बनानी है, एक तार की चाशनी बनानी है। तो गैस ऑफ कर देते हैं हम अभी और चाशनी को एक तरफ रख देते हैं ढक के। यहाँ हमारी चाशनी बन चुकी है और बैटर भी हमारा बिल्कुल तैयार है। आधा घंटा हो चुका है, बिल्कुल लम्प फ्री बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। अभी हमें इसमें वन फोर्थ टीस्पून मीठा सोडा यानी खाने वाला सोडा मिलाना है। तो यहाँ वन फोर्थ टीस्पून खाने वाला सोडा मैं इसमें मिला रही हूँ। मिक्स कर लेते हैं इसे। आपका बैटर बिल्कुल इसी तरीके का होना चाहिए। यदि आपको लगता है कि आपका बैटर ज़्यादा पतला हो गया है या ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप अपने बैटर के अकॉर्डिंग उसमें दूध मिला सकते हैं, या पतला हो गया है तो उसमें मैदा मिला सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं हमारी बूंदी बनाने की तरफ। बूंदी बनाने के लिए हमें एक भारी तले की कढ़ाई ले लेनी है और इसमें हम अब डालेंगे घी तलने के लिए बूंदी को। तो यहाँ हमने घी डाल दिया है कढ़ाई में और गैस ऑन कर दिया है। और बूंदी बनाने के लिए मैं आज यहाँ पर ये जो झारा होता है पूरी वगैरह तलने के लिए, इसी में बूंदी बनाने वाले हैं। तो इसे हम चिकना कर लेते हैं दोनों तरफ से। घी हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। मीडियम हॉट ऑयल या घी हमें चाहिए इसमें, आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम शुरू करते हैं हमारी बूंदी बनाना। यहाँ एक स्पून बैटर हमने ले लिया है और इस तरीके से इसको डालते जाएंगे हम झारे पे, और जो बूंदी है वो अपने आप ही नीचे गिरती जाएगी। थोड़ा सा आप इसे हाथ से इस तरीके से हिलाते रहें ताकि बूंदी अपने आप ही गिरती रहे इसमें। गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखिएगा इस समय। अच्छे से फ्राई कर लेते हैं हम। तो बूंदी हमारी फ्राई हो चुकी है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। बूंदी को हम एक प्लेट में ले लेते हैं। फिर से बूंदी निकाल लेते हैं हम। और जब भी आप बूंदी बनाएं तब दूसरे बैच में आप एक बार झारे को साफ कर लें।
ताकि जो हमारी बूंदी है वो बिल्कुल गोल गोल आए। और इसी तरह से हाथ को झटकते हुए, हिलाते हुए चम्मच को, और आप बूंदी बनाएं। और इसी तरह से हम सारी बूंदी बनाएंगे। तो हमारी बूंदी बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो रही है। और ये हमारी बूंदी का लास्ट बैच है। और आप चाहें तो इस प्रकार से चम्मच को चलाते हुए भी बूंदी बना सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया गोल गोल बूंदी निकल रही है, एकदम वाइट मोतियों जैसी। एक बार में जितनी हमारी कढ़ाई में आ जाए उतनी ही बूंदी डालें आप। तो ये बूंदी फ्राई होके बिल्कुल तैयार है। इसे भी हम प्लेट में ले लेते हैं और फिर सारी बूंदी को हम चाशनी में डाल देंगे। फ्रेंड्स, हमारे पूरे बैटर में हमने ये इतनी बूंदी बना के तैयार की है। तो अभी हमें इसे चाशनी में मिलाना है। और यहाँ हमने चाशनी को फिर से गर्म कर दिया है क्योंकि ये काफ़ी ठंडी हो चुकी थी और हमें ठंडी चाशनी यूज़ नहीं करनी है। तो अभी हम इस चाशनी में बूंदी को मिक्स कर देते हैं। हम चाशनी को इसी में मिला देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देंगे हम इसे। तो यहाँ हमने बूंदी और चाशनी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ आधी छोटी चम्मच हमने इलायची पाउडर ले लिया है, वो इसमें हम डाल देंगे। और कुछ बादाम कतरन मैंने ले ली है यहाँ, ये भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसे अभी दस मिनट के लिए हम इसे ढक के रख देते हैं, फिर इसके हम लड्डू बनाएंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं और अभी हम हाथों को थोड़ा सा गीला करके, हल्का सा गीला कर लीजिए आप, और लड्डू बनाएंगे हम इसके। ये देखिए इस तरीके से आपको लड्डू बना के रखने हैं। तो लड्डू बनाकर हम एक प्लेट में ले लेते हैं और सारे लड्डू हम इसी तरीके से बना बना के तैयार करेंगे। तो हमने लड्डू बना के, यानी हमारे जो modak हैं वो बना के तैयार कर लिए हैं। और अभी हम इसे पिस्ता कतरन से सजा देंगे, जिससे ये और भी सुंदर लगेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, बिल्कुल तैयार है हमारे modak. आप भी इसे ज़रूर बनाइए और भगवान गणेश जी को भोग लगाइए। और रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।